नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS and MPPSC with KK। आज है 4 जनवरी 2021 और हम लोग डिस्कस करेंगे आज का मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स। यह भी बता दूं कि साथ ही साथ हम लोग डिस्कस करेंगे 3 जनवरी 2021 का करंट अफेयर्स, क्योंकि संडे को हमारी वीडियो आती नहीं, क्योंकि उतने अधिक करंट अफेयर्स होते नहीं और जो कुछ भी करंट अफेयर्स होते हैं तो हम उनको डिस्कस करते हैं मंडे को। तो इसी तरीके से आज हम डिस्कस करेंगे 3 और साथ ही 4 जनवरी और 3 और 4 जनवरी 2021 का करंट अफेयर्स। और यह भी बताना चाहूँगा कि जो हमारी मध्य प्रदेश की वीडियो आनी है या तो आज इवनिंग तक, वरना आपको कल टुमारो यह डेफिनेटली मिल जाएगी। उसमें आपका पूरा 2020 का जितना करंट अफेयर्स है, जितना इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हो सकता है, जितने वन लाइन फैक्ट्स बन सकते हैं आपके आगामी जितने भी एग्जाम्स हैं, जैसे MPPSC, police भर्ती, जेल प्रहरी, जो भी एग्जाम्स उनके लिए काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट होंगे, वही सब क्वेश्चन तैयार कर रहा हूं मैं और काफ़ी लगभग लगभग आज या कल आपका इस अपलोड हो जाएंगे। तो जरूर उस वीडियो को भी देखिएगा, उसमें वन लाइनर फैक्ट के माध्यम से आपका रिवीजन कवर हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप इस लेक्चर की PDF प्राप्त करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो हमारी पूरी ईयर की जो करंट अफेयर्स की सीरीज आएगी उसकी PDF भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ यह भी बता दूं, आज के इस करंट अफेयर्स में डिस्कस करेंगे माननीय राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने मध्य प्रदेश के में कितने मंत्रियों को शपथ दिलाई है। साथ ही साथ उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं, जो रफ़ी साहब हैं, उनको बनाया गया है, जो मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ, कई बार बता चुका हूँ मैं, और इस बार भी हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ यह भी डिस्कस करेंगे कि लाडली लक्ष्मी योजना जो मध्य प्रदेश की 2007 में शुरू की गई थी, काफ़ी महत्वाकांक्षी, और मैं यह कहूँगा कि जो मध्य प्रदेश में कुछ चुनिंदा जो योजनाएं हैं और काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है एग्जाम के उससे, तो उनमें सबसे अधिक इंपॉर्टेंट मैं लाडली लक्ष्मी योजना को मान के चलता हूं, तो उसको भी आज हम डिस्कस करेंगे, उससे भी संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आए हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, लाडली लक्ष्मी योजना में अब तक कितनी बालिकाएं लाभान्वित हुई हैं प्रदेश में? तो काफी इंपॉर्टेंट है। अब तक से मेरा तात्पर्य है 2007 से लेकर 2021 जब हम प्रवेश कर चुके हैं, तो अब तक तो लगभग कितनी जो बच्चियां हैं उनको लाभ मिला है, तो 37 लाख से अधिक, ऑप्शन नंबर 2 है 35 लाख से अधिक, और ऑप्शन नंबर 3 है 38 लाख से अधिक, और ऑप्शन नंबर 4 है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर 1, 37 लाख से अधिक जो बालिकाएं हैं अब तक, अर्थात 2007 से यह योजना शुरू हुई थी और 2021 में हम लोग हैं, तो अब तक का इसमें हमने डिस्कस किया है, तो लगभग कितनी बच्चियां इससे लाभान्वित हुई हैं, लगभग 37 लाख बच्चियां लाडली लक्ष्मी योजना से अब तक मध्य प्रदेश में लाभान्वित हुई हैं। तो चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब हम यहां पर देखते हैं कि 2020-21 का जो साल था इसमें लाडली लक्ष्मी योजना पर कितनी राशि का व्यय किया गया। तो 2020-21 का जो साल था इसमें कितना व्यय किया गया, तो आपका ऑप्शन नंबर 1 है 212 करोड़ रुपए, 500 करोड़ रुपए, 812 करोड़ रुपए या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर 1, 212 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट खर्च वह आया है 2020-21 में लाडली लक्ष्मी योजना का पर। तो यह कब शुरू की गई थी? यह शुरू की गई थी 2007 में। काफ़ी इंपॉर्टेंट यह योजना है और जो महिला सशक्तिकरण के लिए सबसे अधिक और सबसे इंपॉर्टेंट योजना मध्य प्रदेश की है और मध्य प्रदेश इस तरीके की योजना लाने वाला भारत में पहला राज्य था और इसी का अनुसरण करके अलग अलग नामों से कई जो अन्य राज्य हैं उनमें भी इस तरीके की योजनाएं शुरू की गई। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यह योजना है। तो चलिए आइए देखते हैं, इस योजना को मैंने थोड़ा बड़े रूप में कवर किया है, पूरा डीपली तरीके से इसे मैं डिस्कस कर रहा हूं, तो थोड़ा बड़ा हो सकता है इस योजना के बारे में, मगर जितने भी फैक्ट्स हैं यह गागर में सागर भरने की कोशिश मैंने की है। जितने भी फैक्ट्स हैं दोस्तों यकीन मानिएगा काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है और किसी भी एग्जाम में स्टैटिक जीएस का हो या फिर करंट का हो उसमें पूछे जा सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं। और लाडली लक्ष्मी योजना में अब तक 37 लाख से ज़्यादा बालिकाएं हुई लाभान्वित। वर्ष 2020-21 में 212 करोड़ की राशि का व्यय हुआ, जो कि हमने देखा अभी। प्रदेश में बालिका जन्म के प्रति जनता में सकारात्मक सोच, लिंग अनुपात में सुधार, बालिकाओं के शैक्षिक स्तर तथा स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार तथा उनके अच्छे भविष्य की आधारशिला रखने के उद्देश्य से लाडली लक्ष्मी योजना अप्रैल 2007 में शुरू की गई। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कब यह शुरू की गई थी? तो यह शुरू की गई थी अप्रैल 2007 में यह योजना लागू की गई थी। इस योजना के प्रारंभ से दिसंबर 2020 तक, तो लगभग जो मैंने बताया आपको 2020 के दिसंबर तक 37,63,735 बालिकाओं को लाभान्वित किया गया है और वित्तीय वर्ष 2020-21 में लगभग 2,28,283 बालिकाओं को लाडली लक्ष्मी योजना में पंजीकृत किया गया है। तो काफी इंपॉर्टेंट है ये। इस शैक्षिक वर्ष में, तो जो शैक्षिक वर्ष है, इस शैक्षिक वर्ष में कक्षा 6वीं, 9वीं और कक्षा 11वीं में प्रवेश लेने वाली कुल 1,53,917 बालिकाओं को 39.06 करोड़ रुपए का भुगतान छात्रवृत्ति के रूप में किया जा चुका है। तो इतना जो बालिकाएं हैं उनको भुगतान किया जा चुका है। आगे मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से इस योजना का पूरा सिस्टम है, कब कब भुगतान किया जाता है और किस तरीके का यह पूरी योजना है, इसको भी हम समझेंगे। अभी देखते हैं इससे संबंधित और क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है। उल्लेखनीय है कि प्रदेश में बालिकाओं को मिलने वाले लाभ को स्थायी बनाने के लिए राज्य शासन द्वारा मध्य प्रदेश लाडली लक्ष्मी बालिका प्रोत्साहन अधिनियम 2018 लागू किया गया था। तो इस योजना को अधिनियम का रूप भी दे दिया गया है और एक अधिनियम लागू किया गया था, लाडली लक्ष्मी बालिका प्रोत्साहन अधिनियम 2018 लागू किया गया था, जो प्रत्येक बालिका को मिलने वाली राशि की क्या देता है, गारंटी प्रदान देता है। अर्थात हर बालिका को इस राशि की गारंटी मिलेगी, ऐसा अधिनियम मध्य प्रदेश ने 2018 में से लागू कर दिया है। और योजनाओं के प्रकरणों में बढ़ती हुई संख्या तथा प्रक्रियात्मक समस्याओं को देखते हुए, अर्थात योजना में जो देखते हैं आप कितने अधिक इसमें फॉर्म और लोगों की दिलचस्पी, जैसे अवेयरनेस हुई तो लोग इसमें शामिल होने लगे, तो जो परेशानी होती थी लोगों को उसको दूर करने के लिए रिविजिट किया जाए। मई 2015 में लाडली ई लाडली का स्वरूप दिया गया, अर्थात ई लाडली के माध्यम से इसके तहत लोक सेवा केंद्र जो होते हैं, लोक सेवा गारंटी कब आई थी मध्य प्रदेश में? 2010 में लोक सेवा गारंटी अधिनियम मध्य प्रदेश में लागू हुआ था। इसके अंतर्गत क्या किया गया था, जो भी प्रमुख सेवाएं हैं उनकी गारंटी दे दी गई थी कि वह इतने से इतने समय में पूरी होंगी, और ऐसा करने वाला मध्य प्रदेश प्रथम राज्य था। तो इसके तहत जो लोक सेवा केंद्र, इंटरनेट कैफे, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के माध्यम से परियोजना कार्यालय द्वारा ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है। अर्थात इसे ईजी बना दिया गया कि कोई भी व्यक्ति ईजिली इसको एक्सेस कर सके, इसमें ज़्यादा अधिक दिक्कत की बात ना हो। तो चलिए आइए देखते हैं इस संबंधित और इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है। योजना अंतर्गत प्रकरण स्वीकृति के बाद, तो अब इसको योजना का पूरा स्ट्रक्चर हम देखते हैं क्या है योजना। जैसा कि मैंने आपको बताया था, इस योजना को समझना भी आवश्यक है। तो योजना अंतर्गत प्रकरण स्वीकृति के बाद हितग्राही बालिका को 1,18,000 रुपए का प्रमाण पत्र प्रदान किया जाता है। अर्थात योजना जैसे ही स्वीकृत होगी तो 1,18,000 का जो प्रमाण पत्र वह दिया जाता है तथा बालिका के नाम से लगातार 5 वर्षों तक, कब तक? 5 वर्षों तक 6-6 हजार की राशि कुल 30,000 मध्य प्रदेश लाडली लक्ष्मी जो निधि है उसके अंतर्गत जाती है। महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा योजना के पात्र हितग्राहियों को राशि का भुगतान कक्षा 6वीं में प्रवेश पर रुपए 2,000 रुपए, कक्षा 9वीं में प्रवेश पर 4,000 रुपए और तथा 11वीं में प्रवेश पर 6,000 रुपए एवं 12वीं में प्रवेश पर 6,000 रुपए ई पेमेंट के माध्यम से किया जाता है। अर्थात ये विभिन्न कक्षाओं में दिया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा आप, और चाहे तो इसकी जो PDF है वह आपको Telegram चैनल पर पूरी की पूरी मिल जाएगी, वहां से आप उसे कभी भी एक्सेस कर सकते हैं। बालिका को उसकी आयु 21 वर्ष पूर्ण होने पर 1 लाख की राशि बालिका का विवाह 18 वर्ष की आयु पूरी होने से पहले नहीं होने और कक्षा 12वीं की परीक्षा में सम्मिलित होने की शर्त पर ई पेमेंट के माध्यम से प्राप्त होगी। राज्य शासन के लोक लेखा में मध्य प्रदेश लाडली लक्ष्मी योजना निधि के रूप में राशि भुगतान के लिए जमा की जाती है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है लड़की का। इसमें दो चीज़ें हैं कि बालिका का 12th पास होना आवश्यक है और 18 वर्ष के बाद ही, पूरी आयु होने के बाद ही उसका विवाह हुआ हो। तो इससे दो फायदे हुए कि एक तो जो बालिकाओं का स्कूल में जो उपस्थित होने का जो था वह रेशियो बढ़ा, साथ ही साथ अवेयरनेस बढ़ी और बच्चियों की जो कम उम्र में शादी कर दी जाती थी वह जो एक तरीके की जो कुरीति हमारे समाज में थी वह भी धीरे धीरे करके दूर होने लगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए आइए देखते हैं, जब जेंडर इक्वालिटी से संबंधित क्वेश्चन आया है तो उससे संबंधित काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ, क्योंकि हम लोग हमेशा कोशिश करते हैं मध्य प्रदेश का जो करंट है उसे स्टैटिक जीएस से टच करने का एक कोशिश करते हैं, जिससे कि आपके स्टैटिक जीएस भी साथ ही साथ कवर होता जाए। तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक लिंग अनुपात कहाँ पर है? बालाघाट में है। कितना है? 1021 है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आप लोगों से एक मेरा क्वेश्चन है कि आप लोग बताएं मध्य प्रदेश का लिंग अनुपात कितना है, यह आप लोगों को बताना है। और साथ ही साथ आपको यह भी बताना है कि भारत का लिंग अनुपात कहाँ पर है। और यहाँ पर यह भी बता देता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट कि भोपाल में जो महिला जो साक्षरता है वह साफ सबसे अधिक है। और मध्य प्रदेश की सबसे अधिक साक्षरता किस जिले की है? वह जबलपुर की है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यह भी आपको याद रखना है। और मध्य प्रदेश में जो सबसे कम लिंगानुपात है वह किस जगह का है? तो वह है आपका भिंड का, मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश का अगर कोई संभाग है जिसका सबसे कम लिंगानुपात है तो वह है आपका चंबल है, उसके बाद है आपका ग्वालियर है और ग्वालियर के बाद आपका सागर है। तो यह कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं इससे संबंधित जो मैंने आपको यहाँ पर बताए। आप लोगों को बताना है मध्य प्रदेश का लिंगानुपात सेक्स रेशियो कितना है। चलिए आइए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। आनंदीबेन पटेल ने मध्य प्रदेश के कितने मंत्रियों को दिलाई शपथ? काफी इंपॉर्टेंट है ये, शपथ ग्रहण समारोह हुआ था मध्य प्रदेश में। तो ऑप्शन नंबर 1 मंत्री, 2 मंत्री, 5 मंत्री और 4 मंत्री, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर 2, 2 मंत्रियों को शपथ दिलाई गई है। माननीय गोविंद सिंह राजपूत जी और माननीय तुलसी सिलावट जी को शपथ दिलाई गई है। तुलसी सिलावट जी सांवेर से आते हैं और माननीय गोविंद सिंह जी सुर्खी विधानसभा सागर डिस्ट्रिक्ट से आते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके पूर्व में इनके पास में कुछ मंत्रालय थे, जैसे कि जल संसाधन मंत्रालय था सिलावट जी के पास और इनके पास में था गोविंद सिंह जी के पास में था राजस्व मंत्रालय और साथ ही साथ परिवहन मंत्रालय। अभी मंत्रालयों का बंटवारा हुआ नहीं, यह बाद में डिक्लेयर हुआ कि मंत्रालय कौन से मिले हैं, तो उसके बाद मैं आपको दोबारा से मैं बता दूंगा। चलिए आइए देखते हैं राज्यपाल से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको यहाँ पर याद दिलाना चाहूंगा कि मध्य प्रदेश की राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। एक राज्य का राज्यपाल, एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। कब यह प्रावधान किया गया था? यह किया गया था आपका जो 7th constitution amendment था 1956, जब मध्य प्रदेश की स्थापना हुई थी, इससे भी आप लिंक कर सकते हैं। और सातवीं जो संविधान संशोधन था उसके अंतर्गत यह किया गया था। और प्रथम संविधान संशोधन कौन सा था, यहाँ पर मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ। चलिए आप लोगों को मैं ही बता देता हूँ, भूमि सुधार से संबंधित था और 9वीं अनुसूची उसके अंतर्गत जोड़ी गई थी। तो चलिए आइए यहाँ पर आपको बताता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है। तो राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल ने 2 मंत्रियों को दिलाई शपथ। तुलसी सिलावट और राजपूत ने शपथ ग्रहण की। तो राज्यपाल श्री आनंदीबेन पटेल ने नवनियुक्त मंत्री श्री तुलसी सिलावट और गोविंद सिंह राजपूत को मंत्री शपथ एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। मंत्रिमंडल विस्तार पर शपथ ग्रहण समारोह कहां पर आयोजन हुआ था? राजभवन के संदीपनी सभागार में रविवार को किया गया था। और इस अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी भी उपस्थित थे। और शपथ ग्रहण समारोह की कार्यवाही का संचालन कौन कर रहे थे? मुख्य सचिव इकबाल सिंह वैश्य, यह मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव हैं। काफी इंपॉर्टेंट यह है। चलिए आइए यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बताना चाहूंगा। जैसा कि मैंने आपको बता ही दिया था कि मुख्य न्यायाधीश मध्य प्रदेश के कौन नियुक्त होने वाले हैं, मोहम्मद रफीक जी हैं। इनसे संबंधित मैंने पूरी वीडियो आप लोगों से डिस्कस भी की थी। अगर आप लोगों को अभी याद नहीं भी हो, जिन लोगों ने नहीं देखी है तो वह हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर या चैनल पर उसे विजिट कर कर देख सकते हैं। उसकी PDF भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। उसमें मैंने पूरा डिस्कस किया था कि इनका जन्म कहाँ पर हुआ था। इनका जन्म हुआ था राजस्थान के चुरू में, और इसके पूर्व यह कहाँ पर थे तो यह मेघालय में थे, उसके पूर्व यह उड़ीसा में थे, राजस्थान में भी थे। तो यह इनसे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। तो राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने हमारे जो नए मध्य प्रदेश के जो मुख्य न्यायाधीश जी हैं मोहम्मद रफ़ीक, उनको नियुक्त किया है। और हमारा मुख्य न्यायालय कहाँ पर है मध्य प्रदेश का? तो मध्य प्रदेश का मुख्य न्यायालय है आपका जबलपुर में, और इसकी दो खंडपीठ है, एक है आपकी इंदौर और एक है आपकी ग्वालियर। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यह है। चलिए आइए देखते हैं क्या है पूरी न्यूज़। राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल ने नवनियुक्त मुख्य न्यायाधिपति श्री मोहम्मद रफ़ीक को मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायपति की शपथ राजभवन में दिलाई। शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन रविवार को संदीपनी सभागृह राजभवन में किया गया था। इस अवसर पर मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान मौजूद थे। यहाँ पर अब बात हुई है जब हमारे उच्च न्यायालय की अर्थात हाई कोर्ट की, तो हाई कोर्ट से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बताना चाहूँगा। हाई कोर्ट का प्रावधान किस आर्टिकल में है? 214 में। और 215 आर्टिकल के अंतर्गत प्रावधान है कि हाई कोर्ट जो है वह अभिलेख न्यायालय होगा। अभिलेख न्यायालय अर्थात इसके जितने भी जो डिसीजंस होंगे, इसके जो नीचे की अदालतें होंगी, जिला न्यायालय जो भी होंगे, उनको यह मान्य होंगे तथा उनको लिखकर अच्छे तरीके से उनको रखना होगा, सुरक्षित रखना होगा। और आर्टिकल 216 के अंतर्गत इसके गठन का प्रावधान किया गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आर्टिकल 221 के अंतर्गत इनका जो तनख्वाह है, जो वेतन है, उसका विवरण किया गया है। और आर्टिकल 222 के अंतर्गत इनके स्थानांतरण की व्यवस्था की गई है, जो कि स्थानांतरण होता है एक न्यायालय से दूसरे न्यायालय में। और आर्टिकल 217 में मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति का प्रावधान दिया गया है, जो कि हमने अभी देखा। तो यह थे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल इससे संबंधित। चलिए आइए, जैसा कि डेली बेसिस पर पूछता हूं मैं आप लोगों से क्वेश्चन, और हमारा आज का क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में बुंदेला विद्रोह किस सन में हुआ था? तो आपका ऑप्शन नंबर 1 है 1842 से 43, 1845 से 46, 1855, 1857। तो दोस्तों प्लीज जरूर आंसर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। और हम लोग डेली बेसिस पर डिस्कस करते हैं मध्य प्रदेश का डेली करंट अफेयर्स। केवल और केवल संडे हमारा ऑफ रहता है और हम लोग डेली बेसिस पर करते हैं मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स को डिस्कस। PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। और यह भी बताना चाहूँगा पूरी ईयर का जो करंट अफेयर्स है दोबारा मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, वह जल्द ही बहुत जल्द आप लोगों के सामने आने वाला है और वह वन लाइन फैक्ट के रूप में होगा। और सार गर्भित गागर में सागर, जैसा कि मैंने आपको बताया शुरुआत में ही भरने की मैंने कोशिश की है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उसमें रहेंगे और यकीन मानिए उससे 4 से 5 नंबर आपकी किसी भी एग्जाम में आने की गारंटी है मेरी। तो thank you so much watching this video. बने रहिए हमारे साथ target for IAS and MPPSC with KK।